Hello friends, welcome and welcome back to my channel Sayan De SS electric में आप सभी लोगों का स्वागत है। तो देखिए फ्रेंड्स, आज हम दिखाएंगे एक AC starter और एक switch का जो फासला है, डिफरेंस है, इसका काम क्या है और इसका काम क्या है, तो ये हम दिखाएंगे। ये एक switch है और ये एक AC starter है, ठीक है। तो AC starter कैसे काम करता है और एक switch कैसे काम करता है, ये हम आज दिखाएंगे, ठीक है। तो देखने से पहले आप अगर मेरे चैनल पे नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दो एंड बीच में जो नोटिफिकेशन बेल है उसको प्लीज़ दबा दो, क्योंकि ऐसे ही टेक्निकल वीडियो आपको बार-बार मिलती रहेगी। ओके दोस्तों, तो चलिए देखिए, मैं पहले AC starter को एक लैंप के साथ जोड़ता हूँ, ठीक है। तो लैंप के साथ जोड़ने के बाद आ, इसका काम कैसे काम करता है दिखाता हूँ। ओके, तो ये एक वायर है, ये एक मैं वायर, ये है वायर, तो इसको मैं पहले AC starter में लगाता हूँ, ठीक है। ये AC starter में दे दिया, ठीक है। तो AC starter में मैंने दे दिया, देखिए दे दिया। अब इसको हम लाइन से कनेक्ट करेंगे। ओके दोस्तों, मैं इस पे लाइन दे रहा हूँ। देखिए ये switch ऑन था इसीलिए जो जल गया लैम्प। तो देखिए ये switch को मैंने ऑफ कर दिया, फिर से ऑन करता हूँ, देखिए लैम्प जल गया, यानी एसी ऑन हो गया। लेकिन इसके बगल में एक लेकिन है, वो क्या है, ये जो AC starter है इसमें एक सिस्टम दिया गया है जो वो ज़्यादा एम्पेयर देने के बाद अपने आप ये छड़ देगा, ये नहीं रहेगा। ये जो हमने switch दिया, लाइन ऑन हो गया, ठीक है। तो अभी इस इस पे अगर ज़्यादा एम्पेयर ले लिया, मैंने मान लीजिए एसी शॉर्ट हो गया, तो आप एमसीबी नहीं लगाओगे तो भी ये ऑफ हो जाएगा ज़्यादा एम्पेयर में, ठीक है। जो switch नहीं होगा जल जाएगा, ठीक है। तो AC starter ऐसे ही काम करता है, लेकिन इसमें एक फासला और भी है। यहाँ पे देखिए दोस्तों, यहाँ पे लाइन और मोटर ये दोनों का स्पेसिफिक कर दिया गया है। जब आप लाइन दोगे तो इसमें ही देना पड़ेगा और इसमें ही आपको सप्लाई का वायर देना पड़ेगा, एसी का जो सप्लाई का वायर है, ठीक है। तो अभी तो इसमें हम अब switch को दिखाएंगे, ठीक है। AC starter तो हमने दिखा दिया, अब हम switch को दिखाएंगे।
तो देखिए दोस्तों, ये एक Switch है, मैं Switch पे भी वायर डाल रहा हूँ। देखिए। तो देखिए दोस्तों, मैंने Switch पे भी वायर डाल दिया, लैंप का वायर। तो अभी अभी इसमें हम लाइन देंगे। तो दोस्तों लाइन दे दिया मैंने, ये Switch ऑन था। अभी इसको ऑफ करेंगे और ऑन करेंगे। इसका काम करने का तरीका एक है, लेकिन दोस्तों इसका जो पावर देने के बाद ये खुद से ट्रिप नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? लेकिन इसके अंदर वो सिस्टम दिया नहीं गया है। अभी ये ये तो जस्ट टच कर दिया, ये दोनों को शॉर्ट कर दिया तो हो गया इसका काम। लेकिन AC starter में ऐसा नहीं होता है। AC starter में ये AC starter में एक सिस्टम दिया गया है जो खुद से ट्रिप होगा। अगर मान लीजिए ज़्यादा एम्पियर इसमें चला गया तो ये ट्रिप हो जाएगा। यही इसका अंतर है और ये ज़्यादा लोड कैरी कर पाएगा। एक 16 एम्पियर का Switch है और ये 20 एम्पियर का स्टार्टर है, ठीक है। तो ये ज़्यादा लोड कैरी कर पाएगा, यही फासला है इन दोनों में। ओके फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स आपने मेरा वीडियो देखा तो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके बताइए और मेरा वीडियो को वॉच कीजिए, हाँ पूरा वॉच कीजिए, ठीक है। तो thanks for watching my video.